नमस्कार दोस्तों दोस्तों ये है ब्लूटूथ का छोटा मिनी स्पीकर। तो ये चल नहीं रहा है तो आज इसी को रिपेयर करने वाले हैं। देखिए इसको ऑन करते हैं तो ये कुछ नहीं कह रहा है, तो आज इसी को रिपेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसके ढक्कन को हटा लेते हैं। देखिए पेंच मैंने पहले से ही खोल दिए हैं। देखिए इसके ऊपर की बटन है, देखिए इसकी प्लेट को निकाल लिया है इस तरह से। देखिए जो काले और लाल वायर लगे हुए हैं आईसी में, देखिए ये वाले ये हैं स्पीकर के वायर, क्योंकि आईसी स्पीकर के लिए, और जो ये प्लस और माइनस के मतलब काले लाल वायर लगे हुए हैं ये बैटरी के लगे हुए हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उससे पहले आपको चार्जिंग चेक करके दिखाते हैं क्योंकि ये चार्ज हो रहा है और केवल बज नहीं रहा है। देखिए इसकी जो इंडिकेटर है चार्जिंग वाला वो जलने लगा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो बैंड है, देखिए ये बैंड होता है ऑन ऑफ स्विच, तो सबसे ज़्यादा जो कमी आती है वो यहीं से आती है। देखिए आपको इस तरह से दो पिनें आपस में जॉइंट कर देनी है।
The Bluetooth device is ready to pair.
देखिए इसका जो ऑन ऑफ स्विच है वो ख़राब हो जाता है। देखिए इसको जब डायरेक्ट करते हैं तो इसमें नीली लाइट जल जाती है, मतलब ये इसका ऑन ऑफ स्विच है वो ख़राब हो गया है। अगर ऑन ऑफ स्विच आपके पास हो तो इसमें लगा सकते हैं, नहीं तो दो वायर निकाल कर बाहर निकाल लेने हैं, उसको जॉइंट कर देंगे तो बजने लगेगा और वैसे ये बंद हो जाएगा। तो इसमें बैंड लगाकर इसको चेक करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो बैटरी का वायर है उसको हटा देना है प्लस का, उसके बाद में इसका बैंड निकालेंगे। देखिए जो बैटरी का वायर है उसको इस तरह से हटा देना है, सिर्फ एक ही वायर हटाना है। उसके बाद डिसोल्डरिंग वायर से इसको शोल्डर को हटा लेंगे। देखिए ये होता है डिसोल्डरिंग वायर, ये शोल्डर को सोख लेता है। तो चलिए इससे शोल्डर है वो हटा देंगे और ऑन ऑफ स्विच है वो बाहर निकल आएगा। देखिए डिसोल्डरिंग वायर से शोल्डर है वो इस तरह से हटा लिया है। अब ऑन ऑफ स्विच को बाहर निकाल लेते हैं। देखिए इस तरह से उसको बाहर निकाल लिया है। देखिए इसमें लगाना है छोटा बैंड, एक मेरे पास पहले से ही रखा हुआ है तो उसको इसमें लगा देंगे। ये ऑन ऑफ स्विच उस ऑन ऑफ स्विच से थोड़ा छोटा है। देखिए इस तरह से इसको फिट कर देते हैं। उसके बाद में उसकी जो पिन है बड़ी बड़ी उसको काट देते हैं कटर की मदद से। उसके बाद में पेस्ट लगाकर इसको सोल्ड कर देंगे। देखिए इसमें दो पिनों से मतलब होता है, पहले पिन और दूसरी पिन, और एक पिन फ्री होती है। उसके बाद में जो बैटरी का तार हटाया था उसको भी लगा दिया है। चलिए अब इसको चेक करके देखते हैं। देखिए देखिए ब्लूटूथ है वो ऑन हो गया है।
The Bluetooth device is ready to pair.
तो इस तरह से आप अपने घर पर भी इसको रिपेयर कर सकते हैं। अगर ऑन ऑफ स्विच ना हो तो इसमें दो पिनें होती हैं। देखिए बैंड में जो लगी हैं वो आप जॉइंट करके तार बाहर निकाल लेंगे तो उसको जॉइंट कर देंगे, फिर भी ये बजता रहेगा, और बाहर हटा देंगे तो ये बंद हो जाएगा। इस तरह से भी काम कर सकते हैं, या फिर कोई भी इसमें ऑन ऑफ स्विच अलग से भी लगा सकते हैं। तो चलिए अब इसको कस लेते हैं।
देखिए इस तरह से बारी बारी से कस लेना है। देखिए इसमें सिर्फ तीन पेंच लगे हुए हैं, वो भी कस लेते हैं बारी बारी से। तो देखिए बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। तो देखिए इस तरह से आप अपने घर पर speaker, Bluetooth speaker repair कर सकते हैं।
Device is ready to pair.
दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।